नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Ram Gk Tricks में। आज हम लोग पढ़ेंगे हिंदी के प्रीवियस ईयर के कुछ पेपर हल करेंगे। केवीएस के जो पुराने पेपर हैं उसको हम लोग देखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज चल रही है दोस्तों इस समय। तो हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से वाचन शिक्षण विधि नहीं है। वाचन शिक्षण विधि नहीं है। ऑप्शन ए अनुध्वनि विधि, ऑप्शन बी ध्वनि सौम्य विधि, ऑप्शन सी व्याख्या विधि, ऑप्शन डी समावेत पाठ पाठ विधि। बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी समावेत पाठ विधि। ये नहीं है, नहीं पूछा है, ये नहीं है। ऑप्शन कौन सा सही होगा? Option D. अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से मौखिक अभिव्यक्ति का रूप है। मौखिक अभिव्यक्ति का रूप है। ऑप्शन ए आशु भाषण, ऑप्शन बी श्रुतलेखन, ऑप्शन सी सुलेख, ऑप्शन डी शुद्ध वर्तनी। बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए आशु भाषण। आपका सही जवाब होगा आशु भाषण। निम्नलिखित में से मौखिक अभिव्यक्ति का रूप आशु भाषण। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर तीन, हिंदी भाषा में हिंदी भाषा की बोलियां हैं। ऑप्शन ए बाईस, ऑप्शन बी तेईस, ऑप्शन सी अट्ठारह, ऑप्शन डी पंद्रह। हिंदी भाषा में पांच उपबोली हैं दोस्तों, पांच उप बोली हैं। इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा दोस्तों। हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं?
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अठारह बोली। कितनी बोलियां हैं दोस्तों? अठारह बोली। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। सामाजिक शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय है। ऑप्शन ए समाज धनिक, ऑप्शन बी साधन माजिक, ऑप्शन सी साम समाधन जिक, ऑप्शन डी समाज समाज धन इक। कौन सा जवाब सही होगा? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए समाज धन इक। कौन सा जवाब सही होगा? ऑप्शन ए समाज धन इक। एक अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पाँच। तद्भव पत्रिका के संपादक का नाम। Option A Akhilesh, option B Hare Prakash Upadhyay, option C Vishwa Vishwanath Pratap Tiwari, option D Leeladhar Jugan. बताओ दोस्तों, तद्भव तद्भम तद्भव प्रति पत्रिका के संपादक, तद्भव पत्रिका के संपादक कौन है दोस्तों? आपका सही जवाब होगा option A Akhilesh, option A. अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकाल का पर्यायवाची है। अपरिहार्य, अधियारा, अक्षत, दुर्भिक्ष। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी दुर्भिक्ष। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सात। जिसकी पूर्व से आशा न हो उसके लिए एक शब्द। अनाहूत, अपरिमेय, अप्रत्याशित, प्रत्याशा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। मुझसे उठा नहीं गया वाक्य में वाच्य है भाववाच्य, कर्मवाच्य, कृतवाच्य, इनमें से कोई नहीं। मुझसे उठा नहीं गया कौन सा वाच्य है? भाववाच्य। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नौ नंबर। निष्कपट शब्द का संधि विच्छेद है। ऑप्शन ए निष्धन कपट, ऑप्शन बी निधन निधन कपट, ऑप्शन सी निष्धन कपट, ऑप्शन डी निधन कपट।
कौन सा जवाब सही होगा दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, निधन कपट। कौन सा जवाब सही होगा? ऑप्शन डी, निष्कपट का संधि विच्छेद क्या होगा? निधन कपट। क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे। निम्न में से किस देश में लिखने और बोलने में हिंदी भाषा का प्रयोग किया जाता है? Option A Mauritius, option B Pakistan, option C दक्षिणी अमेरिका, ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया। कौन सा जवाब सही होगा दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए मॉरिशस। मॉरिशस में हिंदी भाषा लिखने और बोलने में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। सूर सागर किस भाषा की रचना है? छत्तीसगढ़ी, ब्रज, बुंदेली, अवधी। सूर सागर किस भाषा की रचना है? छत्तीसगढ़ी, ब्रज, बुंदेली, अवधी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी ब्रज। ब्रज भाषा का। सूरसागर किस भाषा की रचना है? ब्रज भाषा। बारह नंबर सवाल, वीरों का कैसा है वसंत कविता के किसकी लिखी है? Option A Ramdhari Singh Dinkar, option B Makhanlal Chaturvedi, option C Subhadra Kumar Chauhan, option D Sumitra Kumar Chauhan. बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी। कौन सा जवाब सही होगा? ऑप्शन सी सुभद्रा कुमार चौहान। अगला क्वेश्चन तेरह नंबर देखेंगे। क्षेत्रीय में कौन सा विशेषण है? सर्वनामिक विशेषण, परिणाम बोधक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण। क्षेत्रीय में कौन सा विशेषण है दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी गुणवाचक विशेषण। गुणवाचक विशेषण। अगला क्वेश्चन देखेंगे चौदह नंबर। चौराहा शब्द में समास है। अव्ययी भाव समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, कर्मधारक समास। चौराहा में कौन सा समास है दोस्तों? चौराहा यानी चार रास्तों वाला। चार क्या है दोस्तों? संख्यावाचक। संख्या का प्रयोग सबसे पहले किसमें किया? द्विगु समास में। कौन सा समास होगा? द्विगु समास। अगला क्वेश्चन देखेंगे। स्वध्वनि का उच्चारण स्थान है दंतालु, तालु, मूर्धा, द्वंद्व। बताओ दोस्तों स्वध्वनि का उच्चारण स्थान कहाँ है?
कौन सा जवाब सही होगा? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी तालु। कौन सा जवाब सही होगा? ऑप्शन बी तालु। आपका सही जवाब ऑप्शन बी तालु। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सोलह नंबर, अत्यंत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है? अति, अत्य, अ, अतः। कौन सा अत्यंत शब्द में कौन सा उपसर्ग है दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए अति। कौन सा उपसर्ग होगा? अति। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, घुमक्कड़ शब्द में कौन सा प्रत्यय है? कड़ प्रत्यय, अड़ प्रत्यय, ड प्रत्यय, अक्कड़ प्रत्यय। घुमक्कड़ में कौन सा प्रत्यय है दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी अक्कड़ प्रत्यय। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, समास का विलोम क्या है? साहसिक, समस्या, समासिक, व्यास। समास का विलोम क्या है दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी व्यास। कौन सा जवाब सही होगा? Option D. अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, चार गज मलमल में कौन सा विशेषण है? सर्वनामिक, परिणामवाचक, गुणवाचक, संख्यावाचक। बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा? आपका सही जवाब होगा संख्यावाचक, ऑप्शन डी। चार यानी संख्या, कौन सा वाचक? संख्यावाचक। आँख की किरकिरी होना का अर्थ क्या है? बहुत प्रिय होना, कष्टदायक होना, धोखा देना, अप्रिय लगना। आँख की किरकिरी होना दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। कौन सा जवाब सही होगा? ऑप्शन डी अप्रिय लगना। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, अब हम मिलेंगे अगले वीडियो पे। अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, बेल आइकन बटन जरूर दबा दीजिए, जिससे कि हमारा वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो के वी एस की सीरीज निरंतर दोस्तों चलती रहेगी, हर रोज़ नया वीडियो हमारे यूट्यूब पे मिलेगा, प्रीवियस ईयर से लेकर संबंधित और टॉपिक वाइज जो सीरीज चल रही है सब साथ में मिलेंगी।